तो ये चीज़ हम जानते हैं कि इंडियन एर फोर्स ज्वारा 100 के आस पास एलसी तेरियस माकवन ए एक्राफ्ट एडिशनरी ओर्डर किये जाएंगे जिसको लेकर हमारे एर चीफ मार्शल विवेकराम चौधरी द्वारा क्लियरली मीडिया को बताया गया तो ये एक ट्रेंड हम देख सकते हैं जहां पर इंडिजिनिस विपन्स को लेकर जो प्रक्यूर्मेंट है ये खुल कर किया जा रहा है इवन अब जो रिपोर्ट आ रही है उसके हिसाब से जो नेत्र माक वन हमारे द्वारा यूस के जाते हैं जो की डियाडियो अवैक्स भी कहे जाते हैं इन्हें च्छे के नमबर में और लिया जा सकता है ये एक्राफ्ट तीन के नमबर में पहले ही इंडियन एरफोर्स द्वारा ऑपरेट किये जाते हैं तो टोटल नमबर इनके 9 हो जाएंगे वहीं पर नेत्र माक दूपर भी काम किया जा रहा है जिनके 6 के नमबर हम पहले ही ओर्डर करेंगे बाकि अगर बात करें बड़े फैलकन एवैक्स की तो वो हमारे पास पहले ही तीन के नमबर में मौझूद हैं तो टोटल जो एवैक्स की संख्या होगी इंडियन एरफोर्स में ये 18 हो जाएगी यानिकी 18 जो की present requirement के हिसाब से sufficient होगी पर ये संख्या आगे फर्दर बढ़ा जाएगी तो ये हाली में रिपोर्ट आई थी कि ये जो नेत्र माक वन है इन में भी थोड़े बहुत improvement किये गए है और एक नेत्र माक वन ए वर्जिन एक्जिस्ट करता है और जो currently इंडियन एरफोर्स द्वारा जो DRDO एवैक्स यूज किया जाता है ये most likely नेत्र माक वन ए ह तो हाली में हमने ये trend देखा है कि इंडियन एरफोर्स जो है जो resources available है उनको पूरी तरिके से use करने के लिए तैयार हुई है पहले हम ये देखते थे कि एरफोर्स द्वारा particular requirements सामने रखी जाती थी और उसको पूरा करने के लिए जो procurement process है वो सालो साल चलते थे और जो requirements है य Indian Air Force को पर अभी तक पूरी नहीं हो पाई उसके बाद अगर हम MRFA के अंतरगत 114 aircraft को देखें तो ये भी requirement दश्कों से है अभी तक पूरी नहीं हो पाई और ये experience Air Force को definitely मिला होगा कि जो particular requirement रखे जाती है उनको लेकर RFIs, RFP निकाले जाती है उनके इंतजार में दश्कों तक important capability gap हमें face करना पड़ता है तो जो existing resources हैं उनको इस्तेमाल करना यहां पर सबसे अच्छा option है और जब आपके पास एक aircraft है जो की काफी capable aircraft है अगर आप अगर आप अपने western neighbor के हिसाफ से देखें तो उसके नमबर बढ़ाने चाहिए और इसी के अंतरगत LC 30 माकवने के नमबर बढ better हैं पर उस थोड़ा better के चक्कर में हम तश को बरबाद कर चुके हैं और future में भी uncertainty रहेगी जो की हमें cost करेगी तो यह जो existing option है ज़ादा better है same case evacs के साथ भी था कहा यह जा रहा है कि शुरुआत में ही 9 evacs order कर दिये गए होते लेकिन बीच में evacs को लेकर काफे कुछ खीचा रही थी पहले cabs दोरा एक बड़े evacs पर काम किया जा रहा था वो finalize नहीं हो पाया उसके बाद जो falcon evacs से इनके edition number लिये जाने थे वो भी finalize नहीं हो पाया उसके बाद नेतर मार्क 2 का concept आया जिस पर काम चल रहा है पर फिर भी Indian Air Force की जो evacs के requirement है यह अभी भी कम रह गई है तो नेतर मार्क 1 या फिर मार्क 1A definitely नेतर मार्क 2 या फिर जो falcon evacs है उतने capable नहीं है पर फिर भी यह हमारे requirement को पूरा करते हैं और इनके ना होने से होना हमारे लिए काफी जादा beneficial है तो इसे low hanging fruit कह सकते हैं जो कि हम काफी समय से avoid कर रहे थे यह कोट हमने सुनाई है कि quantity भी एक तरीकी की quality है और हमारे case में चाहे तेरस मार्क 1A हो चाहे नेतर मार्क 1A wax हो यह quality में कहीं से भी कम नहीं है हाँ इनसे better aircraft exist करते हैं पर यह भी कहीं से कम नहीं है बाकी यह चीज़ भी हम साफ करते हैं पहले हमने कहा है इनके तो 6 के number में aircraft लिये जाएंगे यह ऐसा नहीं ह 6 और Avax को add करना जरूरी है साथी साथ हमें refuelers को लेकर भी यहाँ पर innovative होना जरूरी है जिसके अंतरकत हमारे जो existing C-130J super hercules हैं इनको भी हमें temporary refueler में convert करके देखना चाहिए साथी साथ यह जो C-295 aircraft हमारे दोरा receive किये जाने चालू किये गए हैं इनके भी refueler option को हमें explore करन चाहिए जो कि award time में हमारे ले काफ़ी जादा beneficial हो सकते हैं क्योंकि इनके अच्छे कासे numbers हम acquire कर रहे हैं तो यह एक सही direction में step है hopefully ऐसे step future में भी हमें दिखाई दे I hope information के लिए रही हो इसी बात पर इस वीडियो को हम खतम करेंगे like करिए subscribe करिए चेहन